Abdul Matin ji, TMC का ये कहना कि हम नहीं मानते किसी को वोट बैंक, लेकिन उनका क्या वोट बैंक है जिसकी बात Mamata Banerjee करती हैं कि ये दूध देती गाय है, इसको कैसे लात मार दें, वो किसके बारे में बात कर रही थी?
देखिए, इसको थोड़ा सा बारीकी से समझना पड़ेगी। आप जो हम लोग थोड़ा देर पहले जिस झगड़ा देखें, हमारे देश के अवाम देख के पता चलेगा कि there nothing to offer. I mean like this is from citizens perspective. पहली बात यह कि सचर कमेटी रिपोर्ट 2006 में आई थी और सचर कमेटी रिपोर्ट बारीकी से, और उनका कोई मुसलमान ऑर्गेनाइजेशंस का डेटा नहीं है, सरकारी आंकड़ा है, NFHS का डेटा है, NSSO का डेटा है, सरकारी इंस्टीट्यूशंस का डेटा है। उस डेटा से परिष्कार पता चल रहा है कि मुसलमानों का खास करके जो बहुत बड़ा तबका है, बंगाल में 27% आबादी है, उसमें उनका स्वास्थ्य, उनका एजुकेशन, उनका आपका पार्टिसिपेशन इन गवर्नेंस, उनमें बैंक क्रेडिट, सब चीज़ में बहुत बहुत पीछे है। और आप देखिए, ये जो वोट बैंक शब्द है, ये वोट बैंक शब्द आविष्कार किया गया है क्योंकि एक हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, वो संविधान के स्पिरिट के खिलाफ है, क्योंकि इतना प्रतिशत इंसान, उनका जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ है, उस वैल्यूज़ को भी reducing that entire group to us a vote bank, which is a pity.
लेकिन अब्दुल मतीन साहब, सच्चर कमेटी रिपोर्ट तो लेफ्ट के कार्यकाल के दौरान जो हालत थी यहाँ पे मुसलमानों की, उनको लेकर भी आई थी ना, तो तब क्या बेहतर थी हालत?
नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ
वो तो ऐसी ही हालत थी जो अभी है।
बिल्कुल आप सही कहे हैं, सचर कमेटी रिपोर्ट पूरा हिंदुस्तान का मुसलमानों को लेकर सबसे खराब, सबसे यही तो मैं कह रहा हूं, जो वोट बैंक और ये पूरा जो so called secular communal binary हम लोग करते हैं कि हम सेक्युलर है और आप कम्युनल है, ये बाइनरी को तोड़ने की ज़रूरत है।
लेकिन पश्चिम बंगाल के मुसलमान की स्थिति सबसे खराब थी।
आप देखिए, हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद से बंगाल में पहले कांग्रेस, उसके बाद वहाँ महज हुकूमत, लेफ्ट फ्रंट गवर्नमेंट रही 34 साल, उसके बाद 10 साल Mamata Banerjee की हुकूमत चल रही है। आप देखिए कि मुसलमानों की स्थिति पूरा देश में सबसे ज़्यादा खराब बंगाल में है। तो इसके लिए कोई इधर मैं हमेशा जो ठहरा जाता है कि BJP BJP BJP, ये जो डर पैदा किया जाता है, ये बाइनरी किया जाता है कि एक तरफ bjp, एक तरफ एक कम्युनल, एक तरफ सेक्युलर का जो बाइनरी है, इस बाइनरी से बाहर आना चाहिए।
TV9 Bharatvarsh और TV9 Bangla प्रस्तुत करते हैं पश्चिम बंगाल चुनाव पर सबसे बड़ा conclave, what Bengal thinks today. देखिए 30 जनवरी दिन भर।